हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं mcaEducation4all। तो अभी हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का पूरा सीरीज़ कर रहे हैं। तो आज हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का एक टॉपिक जो कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है, ये वाला आज हम लोग करेंगे। और ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से आपका एक से दो क्वेश्चंस निमसेट का एग्जाम्स में पूछा जाता है, ठीक है। निमसेट का एग्जाम्स में एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से लेकर। जेएनयू में, जेएनयू के एग्जाम्स में ज़्यादातर पांच क्वेश्चंस इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से देखे गए हैं, आते हैं। तो इस तरह से निमसेट में एक से दो क्वेश्चंस आते हैं फ्रेंड्स इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से, ठीक है। तो ये वाला आपको कॉन्सेप्ट जानना चाहिए। पहले कॉन्सेप्ट हम लोग सीखेंगे, इसका डेफिनेशन देखते हैं। ये वाला हम लोग का डेफिनेशन है, ठीक है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होता है, उसको डिनोट कैसे करते हैं, ओके, डिनोट कैसे करते हैं, और उसका डोमेन एंड रेंज क्या होता है, domain and range of inverse function. तो फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए देख लेते हैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होता है। देखिए definition, if sine theta equals to x is a trigonometrical equation, ये साइन थीटा क्या है, साइन थीटा एक ट्रिग्नोमेट्रिकल इक्वेशन है। Then the value of theta which satisfies this equation is denoted by sine inverse x. तो उसको हम लोग कैसे sine theta equals to x को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, sine inverse x, okay, and it is read as sine inverse x. इसको हम लोग कैसे पढ़ते हैं, इसको sine to the power minus one x को हम लोग बोलते हैं साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। जैसे कि देखिए sine theta equals to x, जब साइन इधर चला जाएगा फ्रेंड्स तो क्या हो जाएगा, इनवर्स हो जाएगा, theta equals to sine inverse of x, ठीक है। तो sine inverse of x equals to theta, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इसको ये करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं साइन इनवर्स में। ये देखिए कुछ डिनोशन, कुछ इंपॉर्टेंट जो डिनोशन है, ठीक है। डिनो इसको sine inverse x equals to अगर थीटा लिखा हुआ है तो एक्स क्या हो जाएगा, x equals to sine theta, ठीक है, x equals to sine theta. जैसे कि देखो यहाँ पर मैं बता दूँ, sine inverse x equals to theta है, तो जब साइन इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, इक्वल्स टू साइन थीटा। उसी तरह से कुछ इंपॉर्टेंट जैसे कि cos inverse x equals to theta, तो x equals to cos theta, tan inverse x equal to theta equals x equals to tan theta, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट है, इसी के ऊपर में बेस करके ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा साइन, कॉस और टेन के ऊपर में। अभी डोमेन एंड रेंज देख लेते हैं। डोमेन एंड रेंज आपको मालूम होना चाहिए साइन इनवर्स एक्स का कितना डोमेन रहता है और उसका रेंज कितना रहता है। ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तीनों ही इंपॉर्टेंट है। इसी के ऊपर में ही आपको कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, तो y equals to sine inverse x, तो उसका डोमेन क्या रहेगा, माइनस वन से वन तक उसका डोमेन है, रेंज है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक। वैसे ही y equals to cos inverse x, उसका भी डोमेन है माइनस वन से वन तक और रेंज है जीरो टू पाई। और y equals to tan inverse x, उसका डोमेन है माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी और रेंज है minus pi by two to pi by two. ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको आप नोट डाउन करते चलिए। अगर आप बुक से पढ़ रहे हैं तो उसको हाईलाइट करते चलिए। ठीक है, यही सब कॉन्सेप्ट आपके डाउट्स जितने बेसिक कॉन्सेप्ट हैं यही आपके, जब हम लोग एडवांस क्वेश्चन करेंगे यही बेसिक कॉन्सेप्ट सब आपके क्या फंडामेंटल्स क्लियर कर देंगे और इजीली आप वो क्वेश्चन आपको सॉल्व कर पाएंगे। चलिए, तो अभी हम लोग करते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ इनवर्स फंक्शन। तो चलिए अभी हम लोग properties of inverse trigonometric function देखते हैं। ठीक है, तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक बहुत ईजी है, इसको समझना भी बहुत ईजी है। बस आपको आ, इसमें क्या है, sine into sine inverse x equals to x, ये वाला उसका डोमेन हो गया। ठीक है, डोमेन हो गया, बस इसको आपको याद रखना है। ये डोमेन उसका कितना है, माइनस वन से वन में जाता है और cos into cos inverse x x होता है। ठीक है, सिंपल सिंपल फार्मूलेज है, प्रॉपर्टीज़ है, ये सबको आपको याद रखना है। ये फार्मूला आपको याद रखना है, ये प्रॉपर्टीज़, फिर ये वाला प्रॉपर्टीज़ हो गया, इसको याद रखना है। तो चलिए फर्स्ट से हम लोग स्टार्ट करते हैं। Sine into sine inverse x क्या होता है, एक्स होता है। Cos into cos inverse x x होगा, tan into tan inverse x x होगा। इसका डोमेन याद रखिए माइनस वन से वन तक, इसका भी माइनस वन से वन तक और माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक टेन का। अगर साइन इनवर्स साइन थीटा है तो साइन थीटा होता है, उसका रेंज रहता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक। Cos inverse cos theta equals to zero. देखिए अगर माइनस वन वन दिया है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डोमेन बोलेंगे। ठीक है, ये डोमेन। अगर पाई बाई टू में दिया है ये सब तो हम लोग उसको रेंज बोलेंगे। ओके, सिंपल है। Cos inverse cos theta equals to theta zero less than x pi, zero से पाई तक। ठीक है, tan inverse tan theta equals to theta minus pi by two से पाई बाई टू तक। उसी तरह sine inverse minus x equals to minus sine inverse x, cos inverse minus x equal pi minus cos inverse x, tan in tan inverse minus x equals to minus tan inverse x और cot inverse minus x equal to pi minus cot inverse x. ठीक है, ये इसका डोमेन है, डोमेन को याद रखना है।
अभी फोर का sine inverse of minus x equals to cosec inverse one by x, ठीक है। Sine inverse of minus x क्या होता है, cosec inverse one by x. उसी तरह cos inverse minus x equals to sec inverse one by x, tan inverse of minus x equals to cot inverse of one by x, ठीक है। अभी हम लोग प्लस एडिशन वाला कुछ इनवर्स देख लेते हैं। Sine inverse x plus cos inverse x equals to pi by two होता है, tan inverse x plus cot inverse x pi by two होता है, sec inverse x plus cosec inverse x pi by two होता है, ठीक है। तो इसको ये सब इंपॉर्टेंट्स हैं, इस सबको आपको याद रखना है, जितना भी है सबको आपको याद कर लेना है प्रॉपर्टीज़, तो आपको इजी हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रॉपर्टीज़ हम लोग कर लिए, तो अभी हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इस प्रॉपर्टीज़ के ऊपर में, ठीक है। इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, अगर बुक से कर रहे हैं तो उसको हाईलाइट कर लीजिए, और इस सबको आपको याद करना है, ठीक है। चलिए तो हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या है, value of cos inverse cos five by three plus sine inverse sine five by three. Question है find the value of, find value of क्या बोला है, cos inverse cos five by three, cos inverse cos five pi by three plus sine inverse sine five pi by three, ठीक है। इसका हम लोग का वैल्यू फाइंड आउट करना है बाय यूजिंग ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस। हम लोग, अ, फंक्शंस और आइडेंटिटीज़, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ मैंने बताया था कॉस फाइव बाई थ्री, क्योंकि अब कॉस फाइव बाई थ्री का हम लोग को तो वैल्यू नहीं मालूम है, तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, two pi minus pi by three कर सकते हैं। देखिए इसको हम लोग कैसे सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, इसका सॉल्यूशन देखते हैं। Cos inverse cos two pi minus pi by two pi minus pi by three, ठीक है, plus sine inverse sine two pi minus pi by three. देखिए two pi minus pi by three का अगर निकालें Two pi minus pi by three का अगर हम लोग करें, ये क्या हो जाएगा, six pi minus pi whole divide by three, तो हम लोग को फाइव पाई बाई थ्री मिल गया। तो फाइव पाई बाई थ्री को हम लोग इस तरह से रिप्रेजेंट, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बहुत जन का इसमें भी डाउट्स हो जाता है, इसको कैसे निकालिए, तो इसको हम लोग इक्वेशन, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। टू पाई मतलब वन एटी, पाई हम लोग का वन एटी मतलब three sixty minus pi. Okay, देख लेते हैं अभी हम लोग। और आपको मालूम होगा ये वाला जो मैंने जो allied, allied, allied angle standard angles का फॉर्मूला बताया था, ये जीरो डिग्री, ओके, ये नाइन्टी डिग्री, ये वन एटी डिग्री और ये three sixty degree, sorry three sixty बोलता हूँ, टू सेवेंटी डिग्री और ये थ्री सिक्सटी डिग्री। इसमें ऑल पॉजिटिव रहता है, इसमें साइन पॉजिटिव रहता है, इसमें टेन पॉजिटिव रहता है, इसमें कॉस पॉजिटिव रहता है, ऑल साइन टेन कॉस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रहेगा, और इसमें चेंजेस होता है, अगर साइन है तो 90 डिग्री में और 270 डिग्री में चेंज होता है। ओके, 360, इसमें 180 डिग्री में नो चेंज और 360 डिग्री में भी नो चेंज। ओके, तो देखो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर कॉस 360 माइनस पाई बाई थ्री बोला है, ऑल साइन टेन कॉस, तो 360 मीन्स कॉस का जो वैल्यू है वो पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। तो कॉस इनवर्स 360 में चेंजेस नहीं होता है, तो कॉस का कॉस ही रहेगा, कॉस क्या हो जाएगा, कॉस पाई बाई थ्री हो जाएगा, plus sine inverse sine 360, sine 360 means sine का वैल्यू यहाँ पर चेंजेस नहीं होगा, साइन ही रहेगा, लेकिन वो क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा। Okay, sine inverse into sine minus pi by three, okay, minus sine pi, इसको हम लोग minus sine pi by three भी लिख सकते हैं, minus sine pi by three. Okay, इस तरह से हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं इसको। तो cos inverse cos pi by three, cos inverse cos theta क्या होगा, कॉस इनवर्स कॉस थीटा हम लोग का थीटा होता है, तो उसी तरह cos inverse cos pi by three हम लोग का क्या होगा, pi by three. Sine inverse sine minus sine, तो क्या हो जाएगा, ये वाला देखिए इसमें मैं कर दे रहा हूँ माइनस पाई बाई थ्री। जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो पूरा क्या होगा, pi by three minus pi by three, तो pi by three minus pi by three हम लोग का आंसर क्या आएगा, ज़ीरो। ये है हम लोग का आंसर, ठीक है। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है अगर इस टाइप का क्वेश्चन आए तो। ये बहुत ही सिली क्वेश्चन है, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा भी नहीं जाता, कभी कभार पूछ देता है, ओके, आ जाता है कभी कभार, लेकिन आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रहे तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं ये सब क्वेश्चंस। तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहना चाहिए। चलिए तो फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
इधर रफ के लिए बना ले वही अच्छा रहेगा। चलिए ये वाला पार्ट मैं रफ के लिए बना देता हूँ, ठीक है, रफ वर्क, रफ वर्क के लिए इस पार्ट। और एक क्वेश्चन है, find the value of tan sine inverse three by five cos inverse three by thirteen. Find value of tan into sine inverse three by five लगा, sine inverse three by five plus cos inverse क्या है three by square root thirteen, three by square root thirteen is क्या होगा, तो इसको अभी हम लोग सॉल्व करेंगे। Sine inverse three by five plus cos inverse three by root thirteen. जब इस तरह का क्वेश्चन दिया गया है फ्रेंड्स, तो हम लोग को क्या करना है, ये जो दोनों जो वैल्यू है sine inverse x plus cos inverse y, ठीक है, sine inverse x plus cos inverse y जो है अभी तक तो हम लोग किए नहीं है, तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको हम लोग नॉर्मली हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस जो है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस और ट्रिग्नोमेट्रिक वो right angle triangle Pythagoras theorem की हेल्प से हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, इसी को सॉल्यूशन निकालते हैं। सॉल्यूशन यहाँ पर क्या बोला है, tan into sine inverse three by five, ये sine inverse three by five है, ये cos inverse three by thirty square root thirteen है। अगर इसको हम लोग राइट एंगल ट्राइंगल में करें तो साइन के लिए क्या आ जाएगा, साइन इक्वल्स टू, रुक जाइए कॉल आया, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन जो है देख लीजिए बहुत सिंपल है, tan sine inverse three by five plus cos inverse three by square root thirteen, ठीक है। Sine three by five mean sine theta का क्या होता है, इसको याद रखिए, sine theta equals to height by hypotenuse, cos theta equals to base by hypotenuse और tan theta equals to height by base. Height को हम लोग परपेंडिकुलर भी बोलते हैं, ये परपेंडिकुलर या फिर हाइट, ठीक है, परपेंडिकुलर या फिर हाइट, इसको हाइपोटेनियस बोल, बोला जाता है, ये वाला बेस बोला जाता है। ये नॉर्मल कंसेप्ट है। ये वाला हम लोग नेक्स्ट टॉपिक जो हाइट एंड डिस्टेंस है उसमें अभी हम लोग कवर करेंगे ये सबको। तो sine inverse three by five, ठीक है, sine inverse three by five को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ये देखिए sine inverse three by five को हम लोग अगर ये देखो परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस, ये हाइपोटेनियस, चलो इसको ऐसे ही करते हैं, साइन इनवर्स थ्री बाय फाइव, ठीक है। थ्री बाय फाइव मीन्स ये क्या होता है, sine theta height by hypotenuse, height three हो गया, हाइपोटेनियस फाइव हो गया, तो ऑब्वियसली ये क्या हो जाएगा, अगर हम लोग पाइथागोरस थ्योरम लगाएँ तो ये ऑब्वियसली थ्री फोर फाइव होता है, फोर ही होगा मेरे को जहाँ तक लगता है, तो five square equals to three square plus base का स्क्वायर, ठीक है। हम लोगों को तो फोर नहीं मालूम है, फोर है या, तो बेस का स्क्वायर, फाइव स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये वाला नाइन हो गया प्लस बी स्क्वायर, तो ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन क्या हो जाएगा, इक्वल्स टू बी स्क्वायर, तो sixteen equals to B square, this imply that B equals to root under sixteen equals to four, तो ये वाला हो गया फोर, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या लिखा, साइन इनवर्स थ्री बाई फाइव को हम लोग क्या लिख सकते हैं, टेन इनवर्स, टेन क्या होता है हाइट बाय बेस, ठीक है, टेन होता है हाइट बाय बेस, तो टेन इनवर्स थ्री बाई फोर उसको लिख सकते हैं, ठीक है, टेन इनवर्स थ्री बाई फोर। उसी तरह cos inverse three by root under thirteen, उसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये देखिए, कॉस क्या होता है, बेस बाय हाइपोटेनियस, कॉस होता है बेस बाय हाइपोटेनियस, बेस क्या है, बेस है थ्री और हाइपोटेनियस है रूट थर्टीन, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग निकालें, थर्टीन का square equals to height square, okay, H square, ये वाला एच है, एच स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, तो thirteen equals to H square plus nine, thirteen minus nine equals to H square, तो फोर इक्वल्स टू एच स्क्वायर, तो square root four equals to H, this imply that H equals to square root four हम लोग का क्या निकलता है टू, तो cos inverse equals to tan inverse, ये वाला आ गया क्या, ये वाला हाइट आ गया हम लोग का टू, तो height by base two by three उसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, tan inverse three by four plus tan inverse two by three, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं अभी देखो, tan into sine inverse three by five को क्या लिख सकते हैं, tan inverse three by four plus tan inverse two by three, इस तरह से उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये वाला कौन सा फॉर्मूला हो गया, tan A plus tan B, ठीक है। टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, तो tan inverse tan A plus tan B, okay. तो इसको हम लोग पूरा कॉमन ले लेते हैं, tan A plus tan B whole divided one minus tan A into tan B, tan A into tan B, ठीक है। जब इसको हम लोग पूरा सॉल्व करें तो हम लोग को क्या मिलेगा, टू इंटू टेन इनवर्स क्या हो जाएगा ये फोर थ्री ज़ा अगर हम लोग इसमें ले कॉमन तो ये ट्वेल्व हो गया, ठीक है। तो थ्री फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, नाइन हो गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, एट हो गया, एट होल डिवाइडेड बाय ये three three cancel, two two cancel, तो one minus one by two हो गया। तो टेन इंटू टेन इनवर्स क्या हो जाएगा ये seventeen by twelve, seventeen by twelve whole divided by क्या आ जाएगा two hundred two minus one, one by two. Okay, तो इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये देखो, इसको हम लोग इस तरह से रिप्रेजेंट कर ten into tan inverse seventeen by twelve into two by one, okay, twelve into two by one, तो ये क्या हो गया टू सिक्स ज़ा, तो ये क्या हो गया ten into tan inverse seventeen by six हो गया। तो टेन इनवर्स टेन थीटा क्या होता है थीटा, तो हम लोग का आंसर क्या आ गया सेवनटीन बाई सिक्स, ठीक है, ये हो गया आंसर सेवनटीन बाई सिक्स हम लोग का आंसर हो गया। तो इस तरह से क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, बस आपको ये फार्मूलाज याद रखना है, फार्मूला याद रखेंगे तो आप इजीली सब क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन को आप नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है और बहुत ही बेसिक क्वेश्चन सब है, ठीक है, इंपॉर्टेंट भी है बेसिक भी है, क्योंकि आपका बेसिक फंडामेंटल क्लियर नहीं रहेगा तो आप ये इजी क्वेश्चन है, ठीक है, इजी क्वेश्चन है, तो moderate level question hard level question नहीं कर पाएंगे अगर आपका फंडा क्लियर नहीं है तो। चलिए, तो अभी हम लोग सम एंड डिफरेंस फार्मूला देख लेते हैं। चलिए, तो ये वाला इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला से ही क्वेश्चन पूछा जाता है ज़्यादातर, सम एंड डिफरेंस फार्मूलाज, ठीक है। सम एंड डिफरेंस फार्मूलाज से निमसेट में क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स। तो sine inverse x plus sine inverse y, देखिए फर्स्ट हम लोग फर्स्ट वन टू थ्री इंपॉर्टेंट इसके जो कॉन्सेप्ट्स है इसको हम लोग देखते हैं। पहले साइन का देख लेते हैं। Sine inverse x plus sine inverse y क्या होता है? Sine inverse in whole bracket x square root one minus y square plus y square root one minus x square. उसी तरह sine inverse x minus sine inverse y का sine inverse x square root one minus y square minus y square root one minus x square. Cos inverse x plus cos inverse y का cos inverse x y minus square root one minus x y two square root one minus y square. उसी तरह cos inverse x minus cos inverse y equal to cos inverse x y plus square root one minus x square into square root one minus y square. ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट फॉर्मूले है, इसको आप नोट डाउन करते रहिए, बुक से कर रहे हैं तो उसको आप हाईलाइट कर लीजिए। Tan inverse x plus tan inverse y equals to tan inverse x plus y divided by one minus x y. Tan inverse x minus tan inverse y equals to tan inverse x minus y whole divided by one plus x y. ये वाला एक important last formula, tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z equals to tan inverse x plus y plus z minus x y z whole divided by one minus x y minus y z minus z x. ठीक है, यही टोटल चार, अ, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और फार्मूलेज हैं, सम एंड डिफरेंस फार्मूला, जिसके ऊपर में बेस करके क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, तो इसके ऊपर में अभी हम लोग कुछ, अ, क्वेश्चंस कर लेते हैं, फिर और सम इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स भी हैं, वो रिजल्ट्स भी हम लोग देख लेंगे। तो पहले सम एंड डिफरेंस फार्मूला के ऊपर में कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। ओके, चलिए, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का ये जो पार्ट है इसमें मैं इतना ही तक कवर करता हूँ फर्स्ट पार्ट में। सेकंड पार्ट में हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी देख लेंगे। ठीक है, तो ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का ये फर्स्ट पार्ट जो है आज यहाँ पर एंड करते हैं। इतना तक आपको जितना भी फॉर्मूलेज में बताया उसको याद करके रखना है, उसको नोट डाउन कर लीजिए, बुक से करें तो उसको हाईलाइट कर लीजिए, याद करके रखिए, ताकि जब हम नेक्स्ट जो, अ, वीडियो में, अ, जो बनाऊंगा उसमें जो क्वेश्चन करूंगा वो उसको आपको खुद से करना है। ठीक है, अगर ना आए तो फिर आपको वीडियो को रिवाइव, अ, देख के फिर करना है। ठीक है, तो ये सब आपको जितने भी फॉर्मूलेस मैंने बताए इसको आप याद कर लीजिए। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को हिट कीजिए और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही न्यू टॉपिक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का सेकंड पार्ट लेकर। जल्द में मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।